गेहूँ का लुढ़का स्टॉक, सरकार कर सकती है गेहूँ का आयात। दरअसल भारत इस समय एक महत्वपूर्ण मोड़ का सामना कर रहा है, क्योंकि गेहूँ का भंडार सात साल के निचले स्तर पर पहुँच गया है, जिससे घरेलू कमी को कम करने के लिए रिकॉर्ड बिक्री को बढ़ावा मिला है। फिलहाल सरकार का लक्ष्य खरीद चुनौतियों और उम्मीदों से कम उत्पादन से जूझते हुए रणनीतिक हस्तक्षेपों के माध्यम से कीमतों को स्थिर करना है। गौरतलब है कि लगातार दो सालों से कम फसल के कारण सरकारी गोदामों में भारतीय गेहूँ का भंडार गिरकर 9.7 मिलियन मीट्रिक टन हो गया है, जो 2017 के बाद का सबसे कम स्तर है। दरअसल घरेलू सप्लाई को बढ़ावा देने और स्थानीय कीमतों को कम करने के लिए राज्यों ने आटा मिलों और बिस्किट निर्माताओं जैसे थोक उपभोक्ताओं को गेहूँ की रिकॉर्ड बिक्री की है। तंग सप्लाई के बावजूद सरकार ने आयात पर 40 फीसदी कर कम नहीं किया है, या फिर यूँ कहें कि रूस जैसे शीर्ष सप्लाईकर्ताओं से सीधे नहीं खरीदा है। इसके बजाय उसने राज्य भंडारों से गेहूँ को बेचा है। वहीं जून 2023 से शुरू होकर सरकार ने निजी खिलाड़ियों को गेहूँ बेचा, जो पिछले महीने के अंत तक 9 मिलियन टन से अधिक हो गया, जो एक रिकॉर्ड ऊंचाई है। हालाँकि सरकार ने 2020 में भारत ने में महामारी लॉकडाउन के दौरान लाखों लोगों को मुफ्त गेहूँ की पेशकश की थी। हालाँकि 2022 और 23 में कम गेहूँ उत्पादन ने इन्वेंट्री रिकवरी को भी धीमा कर दिया है। साथ ही रूस यूक्रेन संघर्ष के कारण वैश्विक मांग में वृद्धि के बावजूद कम उत्पादन के कारण भारत ने 2022 में गेहूँ के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया था। ऐसे में व्यापार और उद्योग के अधिकारियों का सुझाव है कि पिछले साल की फसल सरकार के 110.6 मिलियन टन के अनुमान से कम थी। सरकार ने पिछले साल स्थानीय किसानों से 26.2 मिलियन टन गेहूँ खरीदा, जो 34.15 मिलियन टन के लक्ष्य से कम रहा। ऐसे में स्टॉक को फिर से भरने के लिए सरकार किसानों से गेहूँ की खरीद बढ़ा सकती है या आयात को अनुमति दे सकती है। आपको बता दें कि कुछ राज्य पहले से ही गेहूँ खरीद के लिए बोनस की पेशकश कर रहे हैं। ऐसे में घटता स्टॉक सरकार के लिए एक चिंता बन सकता है। Bureau report, market times TV.